नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel money और डिजिटल न्यूज़ MDN पर। दोस्तों बात करने वाले हैं GTL infrastructure stock के बारे में। सुगस इस स्टॉक में लगातार कंटिन्यूसली जंप देखने को मिल रही है, पर दोस्तों आज के मार्केट में उतार चढ़ाव देखने को फिर से मिल रहा है। तो क्या फिलहाल दोस्तों आज के इस उतार चढ़ाव से दोस्तों कल के मार्केट पर कुछ असर देखने को मिलने वाला है या नहीं, तो वो भी यहाँ पे देखने वाले हैं। और साथ ही साथ दोस्तों इस स्टॉक के जो अगले टारगेट्स क्या होने वाले हैं और कितनी क्वांटिटी हम लोगों को होल्ड पे बनाने की आवश्यकता है, तो, तो टोटल जो जानकारी है इंपॉर्टेंट होने वाली है। साथ ही साथ चार्ट संकेत किस प्रकार का होने वाला है, क्योंकि दोस्तों आज भारतीय बाजारों पर बड़ी क्रेस नजर आई है। <clears throat> तो प्राइस के रूप में अगर हम बात कर ले तो प्राइस जो है दोस्तों दो रुपये पैंतीस पैसे पर आज की क्लोजिंग नजर आई है। फिलहाल लास्ट पिछले पाँच सेशन पर दोस्तों लगातार इस स्टॉक पर जो है बड़ी जंप नजर आई है, जो लगभग पौने सात प्रतिशत की देखने को नजर आएगी। अब इसी बीच दोस्तों लगातार लास्ट एक महीने की रिटर्न्स पर अगर हम बात कर ले तो लास्ट एक महीने का जो रिटर्न है वो काफ़ी अच्छा रिटर्न रहने वाला है, जो अड़तीस पॉइंट चौबीस प्रतिशत का। पर दोस्तों आज के सेशन की जो इंट्राडे की जो वॉल्यूम की अगर खासकर बात की जाए तो उसमें भी काफ़ी ज़्यादा जो उतार चढ़ाव है वो कहीं ना कहीं देखने को नजर आए हैं। और साथ ही साथ दोस्तों मार्केट में सेलिंग ऑर्डर भी देखने को मिल रही है, तो विपरीत में बाइंग ऑर्डर भी नजर आ रही है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों कल के मार्केट के लिए जो है गिरावट को जो सिग्नल है वो भी कहीं ना कहीं देखने को मिल रहा है। तो हम लोगों को किस प्रकार का डिसीजन लेना बेस्ट होने वाला है, तो सबसे पहले उसी ओर। तो दोस्तों अभी के लिए आज के इंट्राडे की वॉल्यूम पर अगर बात कर ले तो दोस्तों आज के इंट्राडे की वॉल्यूम दोस्तों तैंतीस करोड़ सत्तानवे लाख बत्तीस हज़ार तीन सौ चार शेयर की नजर आई है। अब इस विपरीत दोस्तों अगर बाइंग ऑर्डर और सेलिंग ऑर्डर पर नेट क्वांटिटी की अगर हम बात कर ले तो दोस्तों नेट क्वांटिटी जो निकल के आई है वो काफ़ी ज़्यादा जो है बाइंग ऑर्डर पर नजर आई है, जो आठ करोड़ सैंतालीस लाख छियानवे हज़ार दो शेयर की रहने वाली है। उससे विपरीत अगर हम बात करें सेलिंग क्वांटिटी की तो दो करोड़ उन्यासी लाख नवासी हज़ार सात सौ छत्तीस जो शेयर है वो आज के सेशन पर सेलिंग ऑर्डर लगी है। तो कहीं ना कहीं बायर्स भी यहाँ पे यहाँ पे एक्टिव देखने को नजर आए, तो सेलर्स भी काफ़ी ज़्यादा एक्टिव देखने को नजर आए। पर इस बीच विपरीत जो होल्डिंग आज के सेशन पर देखने को नजर आई है तो टोटल क्वांटिटी में से दोस्तों साढ़े छत्तीस प्रतिशत से अधिक की डिलीवरी नजर आई है, जो ग्यारह करोड़ चौंसठ लाख इकतीस हज़ार तीन छः सौ इकसठ जो शेयर है वो आज के सेशन पर नेक्स्ट मार्केट के लिए या फ्यूचर के लिए जो आज के सेशन पर होल्डिंग लगी है तो काफ़ी अच्छी होल्डिंग इंक्रीज होती हुई देखने को मिल रही है। तो कहीं ना कहीं आने वाले टाइम के लिए एक अच्छा टारगेट भी हिट होता हुआ नजर आ रहा है। पर इस विपरीत दोस्तों खासकर कल के मार्केट के लिए अगर बात की जाए तो भारतीय बाजार पर बड़ी ग्रेस नजर आ रही है और कल फिर दोस्तों निफ्टी फिफ्टी की एक्सपायरी भी देखने को मिलने वाली है। तो इस वजह से आप लोग को कल मार्केट में या तो बड़ी रैली नजर आएगी और या फिर दोस्तों बड़ी गिरावट देखने को नजर आने वाली है, क्योंकि लगातार यही देखने को मिल रहा है कि दोस्तों जब यहाँ पे भारतीय बाजारों में क्रेज देखने को मिलता है और किसी एक्सचेंज की एक्सपायरी अगर देखने को मिलती है तो बड़ी क्रेज ऑलरेडी नजर आती है और अभी के टाइम आप लोग को कल के सेशन में यही नजर आने वाला है। तो अभी के लिए दोस्तों जितना हो सके लंबे समय के लिए एक होल्डिंग बना सकते हैं। और अगर शॉर्ट टर्म में अगर बात करें तो शॉर्ट टर्म में दोस्तों उतना प्रॉफिट देखने को नहीं मिलने वाला जितना एक लॉन्ग टर्म और मिड टर्म में बन पाएगा। फिलहाल आगे बढ़ने से पहले बता दूं, चैनल पर नए हो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन नोटिफिकेशन और भी सेलेक्ट कर लेना।
अब दोस्तों फिलहाल कंपनी के आज के चार्ट पैटर्न पर अगर बात की जाए तो कैंडल स्टिक जो चार्ट पैटर्न है वो भी कहीं ना कहीं एक अच्छा बुलिश कैंडल यहाँ पे देखने को नजर आ रही है और स्पिनिंग टॉप बुलिश कैंडल आज की सेशन पर यहाँ पे फिर से देखने को नजर आई है। लास्ट कैंडल्स भी काफ़ी अच्छी यहाँ पे क्रिएट हुई थी और एक अच्छी तेज़ी की तरफ जो मार्केट था वो यहाँ पे इंक्रीज हुआ था। पर अभी के टाइम दोस्तों लगातार इस स्टॉक पर एक बड़ा जंप जो है वो देखने को नजर आ सकता है, क्योंकि लगातार पिछले टाइम से इस स्टॉक में जो रैली है वो कहीं ना कहीं बढ़ चढ़कर एक पॉजिटिव आंकड़ों पर देखने को नजर आई है। और लास्ट से बात कर ले दोस्तों एक साल की, तो एक साल के अंदर एक स्ट्रॉन्ग रिटर्न भी हम लोगों को देखने को मिलने वाला है, जो लगातार बढ़िया के साथ साथ देखने को मिला कि एक सौ छिहत्तर प्रतिशत से अधिक का जो रिटर्न है वो हम लोग को लास्ट एक महीने का मिलने वाला है। उसी विपरीत बात करें दोस्तों लास्ट छः महीने के ऊपर, तो लास्ट छः महीने के अंदर दोस्तों दो सौ तेरह प्रतिशत का जो है यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग रिटर्न देखने को मिला है, जिसमें एक रुपये साठ पैसे की उछाल भी देखने को मिली और वर्तमान जो करंट प्राइस है वो भी कहीं ना कहीं एक अच्छे टारगेट्स को यहाँ पे हिट कर सकती है, क्योंकि लगातार जो छोटी प्राइस पर एक बढ़िया जंप देखने को नजर आए, एक स्ट्रॉन्ग रिटर्न देखने को नजर आए, तो पेशेंस बनाना काफ़ी अनिवार्य होगा, क्योंकि लास्ट अब आने वाले दो नेक्स्ट जो मंथ है होने वाले तो उसमें एक स्टॉक पर बड़ी गिरावट मिल सकती है, क्योंकि नेक्स्ट मंथ मार्च होने का यहाँ पे होने वाला है और अप्रैल मंथ के अंदर दोस्तों इलेक्शन देखने को मिल सकने मिल, मिलने वाले हैं, तो इस वजह से स्टॉक पर बड़ी गिरावट जाने वाली है। भारतीय बाजारों पर दोस्तों इससे भी ज़्यादा बड़ा क्रेज मिलने वाला है। और दोस्तों फिलहाल अभी के टाइम कंपनी के मार्केट कैप की अगर बात की जाए तो मार्केट कैप दोस्तों उनतीस सौ चौरासी करोड़ का देखने को नजर आने वाला है, <clears throat> क्योंकि लगातार मार्केट कैप में दोस्तों काफ़ी बढ़िया इजाफा भी देखने को मिल रहा है। पर वहीं कहीं ना कहीं दोस्तों जो कर्ज की सबसे बड़ी कंपनी में जो समस्या देखने को मिल रही है, कर्ज के अलावा दोस्तों और दिक्कत वाली कोई प्रॉब्लम है नहीं, क्योंकि दोस्तों लगातार अगर बात करें प्रॉफिट की ग्रोथ की तो प्रॉफिट की ग्रोथ काफ़ी अच्छी इंक्रीज हो रही है। साथ ही साथ सेल्स की ग्रोथ जो सोलह से सत्रह प्रतिशत गिर चुकी है तो उसमें भी कहीं ना कहीं एक अच्छी रिकवरी नजर आई है। साथ ही साथ दोस्तों प्रमोटर्स की होल्डिंग तो यहाँ पर ऑलरेडी गिरी हुई देखने को नजर आएगी, पर डीआई की जो होल्डिंग है वो काफ़ी तेज़ी से इंक्रीज हुई है और इसी की वजह से इसी की बदौलत जो रैली भी स्टॉक में देखने को नजर आई है तो वो काफ़ी बढ़िया रहने वाली है और लगातार देखने को मिलने वाली है मिड टर्म और शॉर्ट टर्म के बाद दोस्तों लॉन्ग टर्म के बाद। फिलहाल दोस्तों आपकी नज़र में इस स्टॉक की और कोई बेसिक जानकारी हो कमेंट सेक्शन में जरूर से बता देना। उम्मीद करता हूँ जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आई वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो दोस्तों चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब कर देना और जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर से कर देना। और आपकी नज़र में कोई पेनी स्टॉक हो तो उसकी जानकारी कमेंट में पिन कर देना, Analysis करके आपको जल्दी बता दिया जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट अमेजिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय Shri Krishna. Thanks for watching this my video. जय हिंद।